हे दोस्तों नमस्कार, मैं Abhinay Srivastava आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने नए वीडियो में। दोस्तों थंबनेल से तो आप समझ गए होंगे कि आज मैं आपको इस वीडियो में क्या बताने जा रहा हूं। जी हां दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक ई रिक्शा से पूरे दिन भर में आप कितना कमा सकते हैं, यानी आपके दिन भर की कमाई कितनी होनी चाहिए एक ई रिक्शा से। अगर आप उतना कमाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कमाते हैं तो क्या गलती है जो आपसे हो रही है और उसे हमें कैसे ठीक करना होगा कि हमारा इनकम उतना हो सके जितना होना चाहिए। पूरी बात जानेंगे इस वीडियो में, तो हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और हाँ, जैसा कि मैं अपने हर एक वीडियो में बोलता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया से सब्सक्राइब कर ले, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ वो आप तक ज़रूर से पहुँचे, आप उसे देख पाएँ। दोस्तों वैसे तो किसी ई रिक्शा या ऑटो रिक्शा का इनकम उस पर मिलने वाले पैसेंजर पर निर्भर करता है, यानी जितने ज़्यादा पैसेंजर आपको मिलेंगे आपका इनकम ज़्यादा होगा। लेकिन एक एवरेज इनकम की बात करें कि एक दिन में एक ई रिक्शा को कितनी कमाई होनी चाहिए, तो वो है पंद्रह रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से आपका इनकम होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप पूरे दिन भर में अस्सी किलोमीटर या सौ किलोमीटर ई रिक्शा चलाते हैं, तो अगर सौ किलोमीटर चलाते हैं तो पंद्रह रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से आपका इनकम पंद्रह सौ रुपये ज़रूर होना चाहिए। अगर इससे कम आप कमा रहे हैं तो कहीं ना कहीं कोई गलती आपसे हो रही है, यानी आप सौ किलोमीटर चलाकर पंद्रह सौ नहीं कमा पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं कोई गलती हो रही है जिसकी वजह से आपका इनकम उतना नहीं हो पा रहा है। तो क्या करें हम कि आपका इनकम बढ़े? तो चलिए इस वीडियो में आपको बताता हूं कि आपको क्या करना है। सबसे पहला जो काम आपको करना है, सही समय का चयन करना है आपको ई रिक्शा निकालने के समय। अब सही समय क्या हो सकता है, आप छः बजे सुबह या सात बजे तक ई रिक्शा लेकर मार्केट में ज़रूर चले जाएं। सुबह का मतलब ये नहीं हुआ कि आप चार बजे सुबह उठकर या तीन बजे सुबह उठकर आप लेकर चल दिए ई रिक्शा कि सर ने कहा था कि सुबह निकलना है, तो ऐसा नहीं करना है। एक आइडियल टाइम आपको खुद चुनना है, छः बजे या सात बजे आप उस पर रेगुलर लेकर जाएं। और अब आपको क्या करना है, आपके शहर में जो भी रेलवे स्टेशन है वहाँ जाकर आपको पता करना होगा कि कौन सी ट्रेन जो रेगुलर आती है उस समय पे आप ई रिक्शा ज़रूर एक बार स्टेशन पर लेके जाएं और सारे पैसेंजर जो कि ट्रेन से यात्रा करके आएंगे उन्हें आप उनके गंतव्य स्थान पे पहुंचा सकते हैं। दूसरा, आपको एक ऐसी जगह का चयन करना होगा जहां ज़्यादा भीड़ होती है। हर एक शहर में, प्रत्येक शहर में कोई ना कोई ऐसा जगह ज़रूर होता है जहाँ की भीड़ ज़्यादा होती है, लोग ज़्यादा आते हैं और वहाँ से ज़्यादा आने जाने की ज़रूरत पड़ती है। वो कोई भी चौक चौराहा या कोई एक सरकारी दफ्तर हो सकता है, उसका आपको पता लगाना होगा और वहाँ नियमित समय पे पहुँचना होगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसेंजर आपको वहाँ मिल सके। तीसरा, आपको कुछ ऐसे पैसेंजर ढूँढने होंगे जिनको आप नियमित यानी डेली बेसिस पे उनको उनके गंतव्य स्थान पे पहुंचाएँ और उनसे आप एक फिक्स रकम तय कर लें जो कि आपको मिले। इससे क्या होगा कि पैसेंजर मिले चाहे नहीं मिले, जो डेली जिनका फिक्स है कि उनको पहुंचाना है वो तो आपका फिक्स रहेगा ही। उसके अलावा रेलवे स्टेशन से आप लोगों को ला सकते हैं। उसके अलावा आप जो भी नज़दीकी बस स्टैंड है वहाँ पे भी आप विजिट कर वहाँ से भी पैसेंजर को ला सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जहाँ से आप ज़्यादा पैसेंजर प्राप्त कर सकते हैं और अपना इनकम बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, ये हुआ ई रिक्शा से इनकम की बात कि आप इनकम कितना आपको होना चाहिए और इनकम कम अगर आ रही है तो कैसे बढ़ाएँ। अब बात करते हैं, बहुत सारे हमारे भाई लोगों ने सवाल पूछा था कि ई रिक्शा और ऑटो रिक्शा में कुछ आप इनकम में फ़र्क वगैरह बताएँ। तो अभी ऑटो रिक्शा की बात करें जो कि डीजल वगैरह से चलती है, उनका इनकम काफ़ी कम हो गया है। यानी जहां ई रिक्शा का इनकम पंद्रह रुपये प्रति किलोमीटर है, वहीं डीजल से ऑपरेटेड ऑटो रिक्शा का इनकम लगभग सात रुपये या छः रुपये तक सीमित हो गया है, यानी आधा हो गया इनकम। इसके पीछे एक और वजह है, डीजल महंगा होना तो है ही, एक और वजह यह है कि वे लोग पूरे पैसेंजर को भर लेते हैं अपने ऑटो रिक्शा में, तब चलते हैं और यहाँ तब तक ई रिक्शा आती है और दो तीन पैसेंजर को लेकर चल दी, क्योंकि उसमें तो डीजल तो खर्च होना ही नहीं है। तो धीरे धीरे उनका जो इनकम है वो घटते जा रहा है। अब आप समझ गए होंगे कि एक ई रिक्शा से दिन भर में हम कितना रुपए कमा सकते हैं, पंद्रह रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से कमा सकते हैं। और अगर आपका इनकम कम हो रहा है तो आप, आप जिन जगहों पे मैंने बताया आप वहाँ जाकर अपने इनकम को बढ़ा सकते हैं ज़्यादा पैसेंजर लेकर। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें। किसी अन्य टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर बताएं, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। बहुत सारे हमारे भाई लोग कमेंट करते हैं, जैसे एक भाई साहब ने मुझे कमेंट कर पूछा कि पीछे वाला ब्रेक ढीला हो गया उसे कैसे टाइट करेंगे। तो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आप खुद मैकेनिक से मिलकर करा सकते हैं, ठीक है। आप वीडियो के लिए उस टॉपिक को चुनें जिसकी जानकारी आपको कहीं नहीं मिल पा रही है, तो मैं उसे संबंधित जानकारी एकत्रित करके आपके पास लेकर आऊँगा, उस पर वीडियो आपको दूंगा। और हाँ, अगर आप किसी अन्य बिजनेस पे भी आपको वीडियो चाहिए, जैसे आप कोई नया बिजनेस शुरू करने चाहते हैं, तो अगर आपको कोई जानकारी चाहिए, उस पर वीडियो चाहिए, तो आप मुझे कमेंट कर बताएं, मैं उस पर्टिकुलर बिजनेस का वीडियो भी आपके सामने लेकर आऊँगा ताकि आप वो बिजनेस कर सकें और ज़्यादा लाभ ले सकें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आपको बहुत-बहुत नमस्कार।